हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Shalu Pal है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप Group Discussion किस तरीके से crack कर सकते हैं। How to crack Group Discussion. Group Discussion हमें कई बार फेस करना पड़ता है, चाहे वो MBA एडमिशन्स के लिए हो या इंटरव्यूज़ के लिए हो। तो Group Discussion आप किस तरीके से crack कर सकते हैं वो आज हम इस वीडियो में सीखेंगे। सबसे पहले हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि what is Group Discussion. Group Discussion क्या होता है। Group Discussion in simple words means discussion among a group of people. नाम से ही इंडिकेट होता है Group Discussion मतलब एक ग्रुप के अंदर discussion. Okay, so discussion among a group of people. Hope आपको समझ में आया होगा। The group will have 5 to 12 more or less members who will express their views freely, frankly, in a friendly manner on a topic. तो ग्रुप जो है उसमें 5, 10, 15 कितने भी लोग हो सकते हैं, ज़्यादा या कम। ये लोग क्या करते हैं, एक ग्रुप में ये लोग मिल के एक टॉपिक लेते हैं और वो टॉपिक के ऊपर अपनी अपनी राय रखते हैं, वो टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करते हैं फ्रैंकली, फ्रीली एंड फ्रेंडली तरीके से। नेक्स्ट है within a time limit of 20 to 30 minutes the abilities of member is measured. हमें टाइम दिया जाता है Group Discussion में 20 मिनट, 15 मिनट, 30 मिनट, कई बार हमें 45 मिनट्स भी दिए जाते हैं। तो यहाँ पे हमारी एबिलिटीज़ मेजर की जाती है, क्योंकि जब हम एक ग्रुप के अंदर डिस्कस करते हैं तो हम किस तरीके से बोल रहे हैं, हमारा कॉन्फिडेंस कितना है, हमारी पर्सनैलिटी क्या है, हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी है, ये सब हमारी मेजर की जाती है हमारे Group Discussion से। Nowadays, Group Discussion is being extensively used along with personal interviews for the final selection of candidates. It plays a main role in selecting the best among the best. तो Group Discussion आजकल ऑलमोस्ट हर जगह कंसिडर किया जाता है, ऑलमोस्ट हर जगह करवाया जाता है पर्सनल इंटरव्यूज़ के साथ में, ताकि एक कैंडिडेट का फाइनल सिलेक्शन किया जा सके, क्योंकि Group Discussion से हमें उसके बहुत सारे स्किल्स के बारे में पता लग जाता है। It is one of the best tools to study the behavioral and attitudinal responses of the participants. एक पार्टिसिपेंट किस तरीके से ग्रुप में बिहेव करता है, उसके एटीट्यूड कैसा है, ये बिहेवियर और एटीट्यूड पता लगाने के लिए भी बहुत ही अच्छा टूल माना जाता है Group Discussion को। तो होप आपको समझ में आया होगा कि Group Discussion का मतलब क्या होता है, कितने लोगों के बीच में होता है, कितने टाइम में होता है और क्यों कंडक्ट किया जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि Group Discussion से कौन सी कौन सी पर्सनालिटी स्किल्स जज की जाती हैं। सबसे पहला, ability to work in a team. आप एक टीम के अंडर में किस तरीके से काम कर सकते हो या आप काम कर सकते हो भी या नहीं, ये एबिलिटी आपकी मेजर की जाती है। आपकी कम्युनिकेशन स्किल मेजर की जाती है कि आप किस तरीके से आपकी बोलचाल है, आप अच्छी तरह से अपनी भाषा में अपनी व्यूज़ एक्सप्रेस कर पाते हो या नहीं। लिसनिंग स्किल्स आपकी कैसी है, जब दूसरा कोई व्यक्ति बोलता है तो आप उसको कितने अच्छी तरीके से सुनते हो, उससे लिसनिंग स्किल्स कहा जाता है। रीजनिंग एबिलिटी देखी जाती है कि एक टॉपिक पे आपका डिस्कस हो रहा है तो आप उस टॉपिक पे अपना, अपनी कितनी आप अपनी एबिलिटीज़ आप उस टॉपिक पे शो कर सकते हो, वो आपकी मेजर की जाती हैं। लीडरशिप स्किल्स मेजर की जाती है कि एक ग्रुप के अंदर जब भी आप कोई टॉपिक का डिस्कशन होता है तो आप उस डिस्कशन में लीड कर पाते हो या नहीं कर पाते हो, तो आपकी लीडरशिप स्किल्स देखी जाती हैं। बिहेवियरल स्किल्स देखी जाती है क्योंकि दस लोगों के बीच में आपका किस तरीके का बिहेवियर है, आप दूसरों को बोलने देते हो या डोमिनेट करते हो या आप उन्हें किस तरीके से आप उनके साथ बिहेव करते हो, इससे बिहेवियरल स्किल्स मेजर की जाती है। क्रिएटिविटी देखी जाती है। क्रिएटिविटी मतलब कोई भी टॉपिक है उसके अंडर में आप क्या नए आइडियाज़ लेके आते हो, इससे क्रिएटिविटी देखी जाती है। कॉन्फिडेंस लेवल आपका देखा जाता है कि आपके अंदर आत्मविश्वास कितना है, वो देखा जाता है। आप अपने टॉपिक पे जो बोल रहे हो उसमें आप कॉन्फिडेंट हो या नहीं हो, ये इस तरीके से आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी मेजर किया जाता है। तो ये जो सारी पर्सनैलिटी स्किल्स होती है ये GD के ज़रिए हमें पता लग जाती है, इसलिए GD कंडक्ट करवाई जाती है। दस सिंपल रूल्स होते हैं कोई भी GD को crack करने के लिए। आइए हम देखते हैं वो दस सिंपल रूल्स क्या है। सबसे पहला है keep eye contact while speaking. देखिए, आप अपने ग्रुप में जब डिस्कशन कर रहे हो, आपके साथ दस बारह लोग बैठे हुए हैं, तो आप हर टीम मेंबर के साथ अपना आई कांटेक्ट मेंटेन रखिए, ठीक है। नेक्स्ट है initiate the GD. Initiate the GD मतलब आपको जो भी टॉपिक दिया है Group Discussion में उसको आप शुरुआत करें। जैसे आपको टॉपिक दिया गया और इवैल्यूएटर ने बोला कि अब आप GD स्टार्ट कर सकते हैं, तो अगर आप उस टॉपिक के बारे में अच्छे तरीके से जानते हैं, आपको अच्छा नॉलेज है उस टॉपिक पे, तो आप अपना GD शुरू करिए, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा इंप्रेशन जाता है इवैल्यूएटर के माइंड में। थर्ड है अलाउ अदर्स टू स्पीक। देखिए, GD कंडक्ट हो रहा है, हम दस बारह लोग मिलके GD कंडक्ट कर रहे हैं, तो हर किसी को बोलने का मौका दे। ज़रूरी नहीं कि आप ही पूरा दस पंद्रह मिनट बोलते रहें, आप दूसरों को भी बोलने का मौका दे, उनके भी थॉट्स सुने, अपने भी थॉट्स बताए और उनके भी थॉट्स को अग्री करें, या अगर आप उनके किसी पॉइंट से अग्री नहीं करते हैं तो आप अपना पॉइंट उनके सामने रखिए और वो पॉइंट को क्लियर करिए जब आपकी बारी आएगी तब। एकदम से उनको इंटरप्ट नहीं करना है किसी को भी बोलने के बीच में, क्योंकि ये बैड इंप्रेशन देगा इवैल्यूएटर के माइंड में। नेक्स्ट पॉइंट है स्पीक क्लियरली। देखिए, हमेशा क्लियर बोले, सिंपल वर्ड्स यूज़ करें GD के दौरान जो दूसरों को बहुत जल्दी से समझ में आ जाते हैं, ऐसे वर्ड्स आप यूज़ करिए और गुस्से में मत आइए। अगर आपको बोलने नहीं मिल रहा है या कोई आपके पॉइंट को अग्री नहीं कर रहा है तो आप एग्रेसिव मत होइए, गुस्सा मत होइए, आप शांति से अपना पॉइंट रखिए सबके सामने। नेक्स्ट पॉइंट है make sure to bring the discussion on track. देखिए, अगर ग्रुप अपने टॉपिक से भटक रहा है तो आप इनिशिएटिव लीजिए, आप वो डिस्कशन को वापस ट्रैक पे लेके आइए और आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि आपको इस डिस्कशन के एंड में एक कंक्लूजन बनाना है और वो कंक्लूजन में सारे ग्रुप मेंबर्स के पॉइंट्स आने चाहिए। तो इसलिए आप ध्यान रखिए कि अगर आपका Group Discussion से भटक रहा है तो आप उसको वापस ट्रैक पे लेके आइए और टॉपिक पे ही स्टिक रहिए। नेक्स्ट है पॉजिटिव एटीट्यूड। आप किसी को भी डोमिनेट ना करें जब आपका Group Discussion चल रहा है। आपकी बॉडी लैंग्वेज पॉजिटिव होनी चाहिए और आपने इंटरेस्ट दिखाना है डिस्कशन के अंदर में कि आप इंटरेस्टेड है GD के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है स्पीक सेंसिबली। स्पीक सेंसिबली का मतलब होता है कि आप जो भी बोल रहे हैं वो पॉइंट्स रेलेवेंट होने चाहिए टॉपिक को लेके। ऐसा नहीं है कि GD है तो आपने कुछ भी बोलना है, आपको टॉपिक से रिलेटेड ही बोलना है, इररिलेवेंट आपको स्पीच नहीं देनी है GD में। ओके, सो ध्यान रखिए कि आप भले ही थोड़ा बोले लेकिन आप टॉपिक से रिलेटेड बोले। नेक्स्ट पॉइंट है लिसन केयरफुली टू अदर्स। देखिए, ज़रूरी नहीं कि आपको पूरा GD में बोलते ही रहना है। कई बार अगर आपको टॉपिक पे कम नॉलेज है तो आप कम बोलिए और सुनिए ज़्यादा। आप ध्यान दीजिए कि दूसरे क्या बोल रहे हैं। इससे क्या होगा, आप अपने ग्रुप के डिस्कशन में इन्वॉल्व रहोगे और ये शो करेगा कि आप दूसरों के पॉइंट से सहमत हो। नेक्स्ट पॉइंट है no need to go into much detail. किसी भी टॉपिक पे आपको अगर बेसिक नॉलेज है तो भी सफिशिएंट है। ज़रूरी नहीं कि आपको बहुत डिटेल में जाके ही डिस्कस करना है, क्योंकि आपका वहाँ पे उस टॉपिक पे नॉलेज नहीं मेजर किया जा रहा है, आपकी पर्सनैलिटी स्किल्स देखी जा रही है। इसीलिए आप अपने थॉट्स जो भी है उस टॉपिक को लेके आप शॉर्ट और सिंपल लैंग्वेज में रखिए, ज़्यादा डिटेल में जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है जो कि लास्ट रूल है, वो है फॉर्मल ड्रेसिंग। आपने हमेशा GD के टाइम पे जाते हुए फॉर्मल ड्रेस पहनना है। फॉर्मल ड्रेस में आता है सोबर कपड़े, जैसे अगर आप फीमेल हैं तो आप सलवार सूट या साड़ी पहन सकती है या सोबर ट्राउज़र और शर्ट पहन सकती है। ऐसा नहीं कि आपने फैंसी और फनी ड्रेसिंग नहीं करना है, आप कंफर्टेबल होने चाहिए क्योंकि आप एक ग्रुप के अंदर में आप जा रहे हो, आपके जेस्चर्स पॉजिटिव और बॉडी लैंग्वेज आपकी अच्छी दिखनी चाहिए। अगर आप मेल्स हैं तो trousers and shirt are the best option with the tie also. अगर आप टाई लगा सकते हैं तो वो भी अच्छा है। तो इस तरीके से एक फॉर्मल ड्रेसिंग में आप जाइए GD के दौरान, क्योंकि उससे आप और भी प्रेजेंटेबल लगोगे और इवैल्यूएटर के माइंड में एक इंप्रेशन जाएगा कि आपका ड्रेसिंग सेंस भी अच्छा है। तो ये दस रूल आप फॉलो करिए GD के टाइम पे, तो आप इजीली कोई भी GD आप crack कर सकते हैं। होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you, आपने मेरा पूरा वीडियो सुना। आप मेरा यूट्यूब का Learn By Watch channel subscribe कर सकते हैं। आप अपने सुझाव मुझे मेल कर सकते हैं Shalu at the rate Learn By Watch dot com पर। आप मेरे और वीडियो सुन सकते हैं YouTube dot com slash Learn By Watch. Thank you.